और सावन के इस पहले सुमबार को मैं देश वासियों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ आज संसत का मनसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देश रहा है कि संसत का ये सत्र सकारात्मक हो सुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोक्तंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्मपूर्पड़ाव के रूप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रुप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत्र गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोक्तंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वा पुर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा है ये बजेट सत्रह है मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूं क्रमा शहरुप से उन गारंटीों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अमरित काल का एक महत्वपूंग बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के काईरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट 2047 जब आजादी के 100 साल होंगे तब बिख्षिज भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासिक के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश है गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ 8% ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मन्स एक प्रकार से आपर्चुनिटीजी की पीट पर है ये अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी साउसदों से किसी भी दल के क्यों नहों मैं आज आगरह पुरव कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़ दी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास किया लेकिन आप वो दोर समाप्त हुआ देश वाचियों ने अपना निरने दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का करतत्य है सभी राजलितिक दालों की विशेज जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़ ली अब आने वाले पाँच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजलितिक दलां से भी कहूंगा कि आईए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उपयोग करें जन्वरी ट्वेंटी नाइन जब चुनाव का वर्ष होगा आप उसके बाद जाईए मैदान में सदन के अभी उप्लो करना है कर लीजिए उच्छे माइने जो खेल खेलना है केल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश के महिलाए उनके सामर्थ के लिए उनको एंप्लावर करने के लिए जन भाजिदारी का इजन अंदोलन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकट लगाए मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई सांसर्थ पांच साल के लिए आए कुछ सांसर्थों को 10 साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से सांसर्थ ऐसे थे जिनको अपने खेत्रगी बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से सांसर्थ को समर्द्य करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के सांसर्थ के महत्वपुन समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती बिफर्ताओं को ढागने के लिए दुर्प्योग किया है मैं सभी दलों से आगरह पुर्व कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए है ऐसे बहुत बई संख्या में हमारे मानने साउसद है और सभी दल में है उनको आउसर दीजिए चर्ट्या में उनके विचारों को प्रजट करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को आगे आने का अउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसत गठन होने के बाद जो पहला सत्र था एच सो चालीस करोर देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुचलने का अलोक्तिरिक प्रयास हुआ जाई गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोक्तांत्री प्रमपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्याताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आदिरफुर्वर कहना चाहता हूँ देश वासियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है बल के लिए नहीं बेजा है ये सदन बल के लिए नहीं ये सदन देश के लिए है ये सदन साउसदों तक इस सीमा तक नहीं है ये 140 करोड देश बासियों की एक बिराज सीमा तक करके ये लिए है मैं अभी श्वात करता हूँ कि हमारे सभी मानिय साउसद पूरी तयारी के साथ चर्चा को समर्द करेंगे कितने ही बिरुद्व विचार होंगे बिरुद्व विचार बुरे नहीं होते है नकारात्पक विचार बुरे होते है जहां सोचने की सिमाय समाप्त हो जाती है देश को नकारात्पक तागी जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा विकास की विचार धारा देश को नई उचाईयों पर ले जाने वाली विचार धारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरे आशा करता हूँ कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामानिय मानवी के आशा आकांख्याओं को पूर्ण करने लिए शकारात्म गुरुप से उप्योग करेंगे बहुत बहुत धन्वाद साथियों